गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको true balance एप्लीकेशन की मदद से यहाँ पर पर्सनल लोन को अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। गाइस उसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में आपको true balance एप्लीकेशन की मदद से यहाँ पर लोन को अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं और true balance एप्लीकेशन की मदद से जो है लोन को अप्लाई करके देखते हैं। गाइस इस एप्लीकेशन को आपको सबसे पहले डाउनलोड करना पड़ेगा, तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप डायरेक्ट इस एप्लीकेशन पर आ जाओगे, जो कि कुछ इस प्रकार से है। अगर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना चाहते हो तो प्ले स्टोर पर आपको सर्च वाले ऑप्शन पर जाना है और true balance लिखकर सर्च करना है। कुछ इस तरह से एप्लीकेशन जो है यहाँ पर आपके सामने शो हो जाएगी। आप देख पाओगे true balance personal loan app, तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इसको जैसे इंस्टॉल कर लोगे आपको ओपन करना है गाइस, लेकिन उससे पहले कुछ डिटेल जो है यहाँ पर देख लीजिए। अगर इसकी रेटिंग और रिव्यू की बात करें तो वन मिलियन प्लस इसके रिव्यू हो चुके हैं और फोर पॉइंट थ्री की रेटिंग है। डाउनलोड्स की अगर बात करें तो पचास मिलियन प्लस इसके डाउनलोड्स हो चुके हैं। अगर इसमें डाटा सेफ्टी की बात करें गाइस कि कौन कौन सा डाटा ये शेयर करती है और डाटा कलेक्ट करती है, तो काफ़ी सारा डाटा गाइस यहाँ से थर्ड पार्टी कंपनीज को और ऑर्गेनाइजेशंस को शेयर करती है, जो कि आप देख पाओगे। Locations, personal information, financial information, messages, photos and videos, files and docs, कुछ इतनी सारी परमिशन यहाँ से शेयर करती है थर्ड पार्टी कंपनीज और ऑर्गेनाइजेशंस को। अगर गाइस बात करें डाटा कलेक्ट करने की, तो डाटा कलेक्ट भी करती है गाइस, जो कि आप देख ही पाओगे इजीली, इतना सारा डाटा यहाँ से कलेक्ट करती है। और data is encrypted is transit और you can require that data be deleted. अगर आप रिक्वेस्ट करोगे तो डाटा डिलीट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ से बैक आएंगे और अबाउट this app में इसके दो चार से गाइस एग्जाम्पल देखेंगे तो यहाँ पर गाइस इस एप्लीकेशन के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर जो गाइस एक हज़ार से लेकर तो एक लाख तक का लोन अमाउंट आपको यहाँ पर प्रोवाइड करती है। इसका जो टेन्योर रहता है गाइस वो सिक्सटी टू डेज से लेकर तो सिक्स मंथ तक का रहेगा। अगर एपीआर की बात करें तो एपीआर रेंजेस तो साठ परसेंट से तो एक सौ चौपन पॉइंट आठ परसेंट तक कुछ इस तरह से इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। अगर एग्जाम्पल देखेगा तो दस हज़ार का एग्जाम्पल प्रोवाइड कर रखा है, उसमें जो टेन्योर बनेगा वो तीन मंथ तक का बनेगा, दस हज़ार और तीन मंथ। इंटरेस्ट जो है guys two point four percent per month रहेगा और यूज वुड पे कुछ इस तरह से। प्रोसेसिंग फीस छः परसेंट रहेगी, छः सौ रुपये प्लस जी एस टी अट्ठारह परसेंट, एक सौ आठ बराबर सात सौ आठ रुपये कुछ इस तरह से। अगर टोटल रीपेमेंट की बात करें गाइस तो ग्यारह हज़ार एक सौ पिचासी रहेगा और including processing fees plus GST ये अलग हो सकती है। तो ये परमिशन आपने देख ली गाइस इतनी सारी। अगर यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखें तो we facilitate loan from यहाँ पर जो है अगर आप देखोगे तो R B I licensed N B F C, True Credits private limited, Mamta projects private limited, ये कुछ इतनी सारी कंपनीज है जो यहाँ पर इनके लेंडिंग पार्टनर हो सकते हैं। अगर आप यहाँ पर देखो तो अगर true balance में देखें तो एक हज़ार से लेके एक लाख तक का लोन अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। Disbursal amount hundred percent paperless loan application twenty four into seven यहाँ पर access to personal loan money कुछ इस तरह से यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है।
और लो प्रोसेसिंग फीस। तो गाइस अगर आप इसमें यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हो तो how to apply for a personal loan on True Balance, यहाँ पर भी देख पाओगे आप इजीली। मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन हो सकता है मेरी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाए, तो आप यहाँ से देख पाओगे ईजिली। आपको सबसे पहले true balance एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, आपने इंस्टॉल कर ही लिया होगा। आपको लॉगिन करना है true balance में। उसके बाद में आपको कुछ बेसिक से डिटेल्स फिलअप करनी है और पर्सनल लोन से एलिजिबिलिटी को चेक करना है। आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं और लोन के लिए अप्लाई करना है। और once the application is approved और we transfer the loan directly to your bank account. कुछ इस तरह प्रोसेस है और ईजिली आपका जो अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। अभी हम इसमें लोन के लिए अप्लाई करके देखेंगे गाइस। तो यहाँ से बैक आएंगे और एप्लीकेशंस को यहाँ से ओपन कर लेंगे। जैसे ही ऐप को ओपन करेंगे कुछ परमिशन सबसे ली जाएगी, जिसकी यहाँ पर आपको टर्म्स को एक्सेप्ट करना है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। तो ये सारी टर्म्स को मैं एक्सेप्ट करूँगा। टर्म्स को गाइस हम यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे और उसके बाद में एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर true balance ओपन होगी, ये परमिशंस आपसे ली जाएंगी, तो इन परमिशंस को आपको अलो करना होगा। उसके बाद में true balance जो है एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो जाएगी। यहाँ पर गाइस तीन चार प्रकार का आपको लोन अमाउंट मिलता है। इसमें cash loan, level up loan, welcome loan और लोन मार्केट। यहाँ पर गाइस अगर आप मेरी डिस्क्रिप्शन वाली लिंक से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पर आपको welcome loan वाला ऑफर भी देखने को मिलेगा। ये सारी बातें हो गई गाइस। अभी हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ये हमें आगे देखने को मिल जाएंगे गाइस कि कौन कौन से लोन के लिए हम अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको आपकी लैंग्वेज चूज़ करनी है कि किस लैंग्वेज में आप यहाँ पर आगे बढ़ना चाहते हो। इंग्लिश मेरी सिलेक्ट है पहले से ही, तो मैं स्टार्ट पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर इस पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आपको गाइस एक मोबाइल नंबर फिलअप करना है। आपके मोबाइल नंबर पर गाइस एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो उस ओटीपी को आप जैसे ही एंटर कर लोगे तो उसके बाद में आगे की प्रोसेस जो मैं आपको बताता हूँ। ओटीपी सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। अभी आपको एक पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करना है गाइस। पासवर्ड जो है आठ, आठ लेटर से लेकर तो सोलह लेटर्स के बीच में होना चाहिए। तो पासवर्ड मैं यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ गाइस। पासवर्ड मैं यहाँ से सिलेक्ट कर रहा हूँ गाइस और उसके बाद में आपको यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में कुछ इस तरह से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा गाइस। अभी यहाँ पर आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ गाइस। अभी हम यहाँ से दो प्रकार के लोन अमाउंट यहाँ से ले सकते हैं। पहला है कैश लोन, जिसमें आप गाइस पचास हज़ार तक का लोन अमाउंट ले सकते हो। अगर आपको बड़ा लोन अमाउंट चाहिए तो आपको कैश लोन वाले में अप्लाई करना पड़ेगा। अगर आपको एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार के नीचे कुछ अमाउंट चाहिए तो आपको ओनली केवाईसी यानी कि लेवल अप लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके लोन को अप्लाई करना है। अगर आप कैश लोन लेना चाहते हो यहाँ पर आपको बड़ा अमाउंट मिलता है गाइस, और यहाँ पर अगर आपको छोटा ही अमाउंट चाहिए तो आप लेवल अप लोन पर भी क्लिक करके लोन ले सकते हो। तो गाइस हमें यहाँ पर पचास हज़ार तक का लोन अमाउंट तो नहीं चाहिए, हम सिर्फ गाइस एक हज़ार से पंद्रह हज़ार के लोन को अप्लाई करके देखेंगे, यानी कि ओनली केवाईसी लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
इसमें ज़्यादा कुछ डॉक्यूमेंट्स हमें देखने को नहीं मिलेंगे और ना ही हमें ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स इनको प्रोवाइड करने होंगे। आधार और पैन कार्ड से गाइस हमारा काम हो जाएगा। कैश लोन में आपको कुछ ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हो सकते हैं, तो वो आप देख लीजिए। अभी हम यहाँ पर लेवल अप लोन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो गाइस इसमें लोन के लिए अप्लाई करके देखेंगे। यहाँ पर भी आपसे कुछ परमिशंस ली जाएंगी, तो परमिशंस को हम अलो करेंगे, एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और कुछ परमिशंस आपसे ली जाएंगी तो इन परमिशंस को भी हम अलो करेंगे। उसके बाद में आपके सामने यहाँ पर रिफ्रेशिंग होगा। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो loan for everyone with no documents. तो अभी आपको यहाँ पर ऐसे स्क्रॉल करना है गाइस, यहाँ पर स्लाइड कर सकते हो। उसके बाद में let's increase your loan limit, आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। और अभी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो you can get until credit limit up to पाँच हज़ार। अभी इसमें आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको चेक माई क्रेडिट लिमिट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है यहाँ पर अपलोड करना है। अभी गाइस इसमें आप कम से कम एक हज़ार और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच हज़ार तक की लोन अमाउंट यहाँ से चूज़ कर सकते हो। तो मैं गाइस ज़्यादा से ज़्यादा पाँच हज़ार का ही चूज़ कर लेता हूँ। और इसमें जो मंथली इंटरेस्ट रहेगा वो फोर परसेंट रहेगा और जो टेन्योर बनेगा वो सिक्सटी टू डेज तक रहेगा, यानी कि दो ई एम आई। अभी हम इस पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो K Y C is mandatory as per R B I norms, कुछ इस तरह से आपको कुछ के वाई सी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड करने होंगे। के वाई सी में आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए गाइस, जिसकी आपको सबसे पहले कंप्लीट your K Y C documents करना होगा पैन एंड आधार से। उसके बाद में आपको select your loan offers plan यहाँ पर चूज करना होगा और डिसबर्सल विद इन मिनट्स, एक मिनट्स में आपका जो अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा, ऐसा इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। तो आपको टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और प्रोसेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। गाइस आपको यहाँ पर लैंग्वेज चूज करना है आपकी केवाईसी के लिए, तो मैं इंग्लिश चूज करूँगा। यहाँ पर हमारे सामने लोडिंग लिया जाएगा। अभी यहाँ पर गाइस तीन स्टेप्स में हमें लोन अमाउंट मिलेगा और एलिजिबिलिटी जो है गाइस चेक होगी। यहाँ पर आपको पैन कार्ड एंटर करना है, जो अभी हमसे पूछ ही रहा है गाइस। यहाँ पर आपको पैन कार्ड के नंबर एंटर करने हैं और यहाँ पर आपको डीओबी के लिए आधार कार्ड एंटर करना है और आधार कार्ड पर ओटीपी सेंड कर सकते हैं, तो वो हम यहाँ पर देखेंगे। तो मैं यहाँ पर पैन कार्ड का नंबर एंटर करता हूँ। उसके बाद में गाइस आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। तो यहाँ डेट ऑफ बर्थ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करनी है, तो डेट ऑफ बर्थ मैं यहाँ से एंटर करूंगा। उसके बाद में गाइस आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो उस ओटीपी को आपको एंटर करना है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो awesome your KYC is successfully done. अभी हमको क्या करना है गाइस, यहाँ पर गो टू कैश लोन पर क्लिक करना है। अभी हमें यहाँ पर दोबारा से हमें रिफ्रेशिंग होगा गाइस, यहाँ पर हमें कुछ टाइम यहाँ पर वेट करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पर वेट करेंगे। अभी कुछ पर्सनल डिटेल्स हमसे यहाँ पर ली जाएंगी, जैसे कि सबसे पहले हमें पर्पस चूज करना है कि किसके लिए हम लोन अमाउंट लेना चाहते हैं। तो गाइस हम यहाँ पर काफ़ी सारे पर्पस हमें यहाँ पर दिए हुए हैं, तो हम कुछ भी यहाँ पर जो है सिलेक्ट करते हैं। हम यहाँ पर सैलरी डिले पर क्लिक करेंगे। अभी आपको आपका मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करना है, आप सिंगल हो या फिर मैरिड। अभी आपको एजुकेशन एंटर करना है कि आप कहाँ तक पढ़े हुए हो गाइस, तो मैं यहाँ पर वो एंटर करता हूँ। अभी आपको हाउसिंग टाइप एंटर करना है कि जो आपका घर है वो यहाँ पर जो है गाइस आपने स्वयं ने बनाया है या फिर रेंटेड है या फिर पेरेंटल है या फिर रिलेटिव्स है, तो मैं वो यहाँ पर चूज़ करूँगा। अभी do you have a job, आप जॉब करते हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तो वो आपको एंटर करना है। तो गाइस मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ। उसके बाद में अभी आपको what's the name of your school, आपका जो स्कूल का नाम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है, क्योंकि मैंने स्टूडेंट यहाँ पर चूज कर लिया है गाइस। उसके बाद में how much your average monthly income, आपकी क्या मंथली इनकम है गाइस वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है। कम से कम एक हज़ार मांगी गई है गाइस यहाँ पर, और मैक्सिमम जो है यहाँ पर एक लाख मांगी गई है, तो वो इनकम मैं यहाँ पर एंटर करूँगा गाइस। उसके बाद में टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अभी आपको when you do receive your monthly income, आपको किस तारीख को आपकी मंथली इनकम यहाँ पर रिसीव होती है, तो वो तारीख मैं यहाँ पर एंटर करूँगा। उसके बाद में अभी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो how do you receive your income, आप कहाँ पर अपनी जो इनकम है उसको रिसीव करते हो, बैंक अकाउंट में या फिर बैंक चेक या फिर कैश। तो गाइस मैं यहाँ पर बैंक अकाउंट में रिसीव करता हूँ। उसके बाद में have you experience loan before, आपको लोन के बारे में कितना यहाँ पर जो है गाइस अनुभव है वो आप यहाँ पर देख पाओगे कि क्या आपने पहले लोन का अनुभव किया है। तो गाइस आप यहाँ पर कुछ भी चूज कर सकते हो। मैंने गाइस यहाँ पर वहाँ पर चूज कर लिया है। अभी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मेरे से एक ईमेल एड्रेस पूछ रहा है, तो वो ईमेल एड्रेस मैं यहाँ पर एंटर करूंगा। अगर गाइस अभी आप यहाँ पर देखोगे तो dear client sorry to inform you that could not process your application, मेरा जो एप्लीकेशन है गाइस वो प्रोसेस नहीं हो पाया है। हो सकता है मेरे क्रेडिट स्कोर गाइस यहाँ पर थोड़े डाउन हो, लेकिन अगर आप इसके लिए एलिजिबल रहे डेफिनेटली आपको लोन प्रोवाइड करेगा। और इसी तरीके से कुछ स्टेप्स या कुछ डिटेल्स आपसे और ली जा सकती हैं, तो उनको आप एंटर कर लीजिए और काफ़ी आसान तरीके से आपको लोन अमाउंट प्रोवाइड कर देगा। तो अगर गाइस ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियो आपको मिलती रहे।